हाई फ्रेंड्स मैंने वीडियो आपका फिर से स्वागत है और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी टुंडे कबाब गलाउटी कबाब या फिर गलाउटी कबाब भी आप बोल सकते हैं उसकी रेसिपी नाम चाहे कुछ भी हो हमें होता है मतलब सिर्फ तेश्ट से तो बहुत कि श्रान्दार सी यह रेसिपी बनने वाली हमारे कबाब की इसके लिए मैंने 10-1 kg मतन लिया है और इसे मैंने मिक्सी जार में बिल्कुल बारिक साथ पीस लिया है इसमें डाड़ा मैंने 1 टेबल स्पून रॉब पापाया छिलका बिना छिले 1 टेबल स्पून हम डालेंगे इसमें अध्रक लशुन का पेश्ट और तीन मैंने हरी मिर्च को अच्छे से दरदरा पीस लिया है आप चाहते इसका पेश्ट बना कर भी डाल सकते हैं लेकिन चौप करके ना डाले परना वो जायके में ख़ले डालता है कबाब क्यूंकि हमारी गलावती कबाब हम बना रहे ह बनिटेबल स्पून मैंने भर के डाला है काजू का पेश्ट अब हम डालेंगे ब्रॉटन अंयन का पेश्ट एक मेडियम साइस के अप अंयने को मैंने ब्राउन यायक करके इसे डर-दरा पीस लिया है अब हम इसमें आड़ करेंगे half teaspoon नमक नमक आप अपने taste के recording कम या जादा कर सकते हैं one teaspoon मैंने देशी घी डाला है इसमें इसमें हमारा जो कबाब का जो texture है बहुत ही soft मुँमें गुला गुला सा जो taste आता है वो इसी से आता है और जब भी आप गोस्त ले उसमें आप 20% fat जरूर डाले kidney fat अब मैंने डाला है इसमें half teaspoon कबाब का मसाला तुंडे कबाब या फी गलावटिक कबाब का एक खास मसाला होता है मैं अपने वीडियो में इससे पहले डाल चुकी हूँ आप जाके मेरे वीडियो को चेक कर ले गलावटिक कबाब का मसाला चेक करोगे तो इसमें मेरा ये वीडियो आ जाएगा अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे और मिलाते समय आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है आप बिल्कुल ही आराम से इसे मिलाएं और मिलाते वक्त जैसे रजगुले जो बनाते हैं जो लोग जो चेने को जैसे वो हतेली से अपने मसलते हैं वैसे हमें मसलना है ताकि हमारे जो गोस्त थे उसका सारा जो रेशा है वो खुल के सामने आए रच के सामने आए वो देदर की हम अपने हतेली से इसे दबा दबा कर मस लेंगे जैसे मैं कर रहे हूं आप भी बिल्कुल उसी तरह करना मैंने जितना हाँ एक बात हमेशा याद रखना जितना आप गोस्त लो 80% अगर आप गोस्त ले रहे हैं कोई भी गोस्त तो उसमें 20% फैट जरूर डालिएगा तभी आपका जो गलाउटी का भावे बहुत ही सॉफ्ट होगा मैंने वन तीस्पुन केयोणा जल डाला है इस टेम पर आवहनम टीसपुन मैंने लिया है गुलाब जल करें दो टेब rollspoon भर कर मैंने डाला है बेशन बेशन को मैंने भy्राइ रोउस्ट कर लिया था एक भीन सा फुस्बू आता है जो आने लगी तो आपको गैस आफ कर देना है और इस बेसंट को मैंने इसमें डाल दिया है और फिर से इसे मसलते हुए हम देखिए जिस तरह में मसल रही हुँ आप बिल्कुल ताकि जितना भी जो मसालों का जो फ्लेवर है वो इसके रेसे में चला जाए और अगर आपको मसलते वक्त कुछ भी गोस्त में कुछ भी मिले यह से जो गोस्त का जो बुटी जो कुछ भी होता है उसमें वो उसे निकाल आप मसलते वक्त इतना मसले उसमें कुछ भी ने रेना चाहिए देखिए यह हमारा लगबख कम्प्लीट हो चुका है आप भी इसे टाइम दे और इत्मिनान से आप इसे पसले अब हम इस तरह ऐसे एक हॉल बनाएंगे और हॉल बनाने के बाद इसमें हम रखेंगे एक बाउल इस्टिल का बाउल रखेंगे आप और हम तोड़ा सा डालेंगे देशी घी और एक हरी लाइची का दन और इसे धक के दस मिलट तक इसको रखेंगे हम ताके जो होटल वाला जो फ्लेवर आता है जो स्मुकी फ्लेवर आता है वो इसमें चला जाए अब हम एक पैन में ओल डालके और टुंडे कबाब को डालते ज जायर ना हो इसलिए मैंने जपड़ से यह कर दिया है आप भी बिल्कुल ऐसी करें कबाब के से गोल्ड शेप में करके और एक करके डाले जब हमारा एक तरफ से धीमे आज में पक जाए यह से नॉर्मल कबाब बनता है सारा प्रोसेश जो मसंत्य वक्त होता है वो देखें मैं आपको बहुत करीब से दिखा रही है और प्रेटते हुए हमें देखिए सारी के सारे हमें प्लट देना है यह कितना शांदार दिख रहा है हमारा तुंडे कबाब और मेरा जो किचन है यह से लग रहा है हमें लखनाव में बैठ के श्ट्रीट फूट खा रही ह तुंडे कबाब यह देखिए प्लट देना है ऐसे अब प्लटने के बाद हमें कुछ नहीं करना है फोड़ी देख लिए इसे पकाना है दोसे तरफ से भी और हमारा जबदसता तुंडे कबाब रेडी होके खाने के लिए तैयार है